हाय गाइस, सबको स्वागत है TheNutrigurl चैनल पे। मेरा नाम है निताशा सिंह और आज मैं करने वाली हूँ फुल डिटेल रिव्यू हमारे ओप्पो के Reno 10 Pro का। इस डिवाइस को मैंने अच्छे से यूज कर लिया है, इसकी सारी टेस्टिंग कर ली है और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी सब कुछ इस फोन के बारे में। मतलब कि बात करेंगे एक एक चीज के बारे में डिटेल में कि डिवाइस के अंदर आपको ब्राइटनेस की रीडिंग कैसे मिलती है, ऑडियो आउटपुट कैसा मिलता है, बेसमेंट में सिग्नल आएंगे नहीं आएंगे, ईयूपीएस की क्वालिटी कैसी है, डिवाइस में हीटिंग थ्रॉटलिंग का कोई इशू तो नहीं, बैटरी बैकअप कैसा है, चार्जिंग टाइम क्या है, नाइट कैमरा की क्वालिटी कैसी है, स्टेबलाइजेशन कैसा है वीडियो में, हर चीज के बारे में डिटेल में बात करेंगे। तो फटाफट से करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले तो डिवाइस का जो प्राइस है हमारा वो है फोर्टी थाउजेंड रुपीज का बजट, जिसमें आपको बारह जीबी RAM और दो सौ छप्पन जीबी Internal Memory मिल जाती है। और सबसे पहले बात करते हैं डिवाइस के मेन पार्ट के बारे में, मतलब हार्ट ऑफ द डिवाइस, जो कि की है हमारा डिवाइस का चिपसेट। यहाँ पे आपको मिलता है Qualcomm Snapdragon 778G का हमारा Processor. और वैसे देखा जाए ये हमारा एक स्टेबल चिपसेट है, मतलब यहाँ पे आपको डिवाइस के अंदर मेरी टेस्टिंग में मुझे कहीं पे भी हीटिंग या थ्रॉटलिंग देखने को नहीं मिली है। मतलब एन टू टू टेस्ट भी मैंने बैक टू बैक तीन बार रन करा, लेकिन यहाँ पे कोई भी स्कोर ड्रॉप देखने को नहीं मिलता। लेकिन ये जो हमारा चिपसेट है ये चालीस हजार रुपए के बजट का चिपसेट नहीं है, बल्कि ये चिपसेट आपको बीस से पच्चीस हजार रुपए के बजट में मिलता है। अब चालीस हजार रुपए के बजट में जैसे कि ये डिवाइस हमारा आया है, इस बजट के अंदर मैं बात करूं तो हमारे पास आते हैं फ्लैगशिप परफॉर्मेंस वाले चिपसेट। मतलब आपको यहाँ पे Qualcomm Snapdragon triple eight plus मिल जाता है, स्नैपड्रैगन का एट प्लस जेन वन भी मिल जाता है। तो उस हिसाब से ये डिवाइस के अंदर आपको अंडर पावर्ड चिपसेट देखने को मिल रहा है। और ऐसा नहीं कि सिर्फ ऑन पेपर बात हो रही है, बल्कि बात हो रही है एक्चुअल में यूजेज की। यहाँ पे इस डिवाइस को जैसे आप यूज करोगे ना, नॉर्मली यूज करने में, कैजुअली यूज करने में ही आपको ये डिवाइस एक्चुअल में स्लो फील होगा इस बजट के डिवाइसेस से अगर आप कंपेयर करते हैं। मतलब यार अपने आप आप देख सकते हो, एक बीस पच्चीस हजार रुपए के प्राइस का चिपसेट है और एक हमारा चालीस हजार रुपए के प्राइस का फ्लैगशिप चिपसेट है। परफॉर्मेंस में तो आपको यूज करते ही फील हो जाएगा कि कितना ज्यादा डिफरेंस है। अब इसके साथ एक दिक्कत और भी आ जाती है कि इस डिवाइस के अंदर छोटा चिपसेट तो यूज किया ही गया है, लेकिन उसके साथ इसके अंदर हमारी जो स्टोरेज है वो भी आपको स्लो मिलती है। यूएफएस 2.1 की स्टोरेज आपको डिवाइस के अंदर मिल जाती है, तो नॉर्मली यूज करने में आपको ये डिवाइस स्लो फील होगा। अब अगर मैं बात करूं हैवी टास्क की या गेमिंग की, तो गेमिंग के लिए या हैवी टास्क के लिए डिवाइस हमारा नहीं है, लेकिन आप डिवाइस के अंदर कैजुअल गेमिंग कर सकते हैं। मतलब यहाँ पे अगर मैं बात करूं बीजीएमआई की, सीओडी की, तो ये हमारी सारी गेम्स इसके अंदर आपकी चल जाती हैं। कैजुअली खेलनी हो कोई दिक्कत की बात नहीं लगती। लेकिन हाई सेटिंग्स पे जो लोग गेमिंग करते हैं, जिन लोगों को एक अच्छी तगड़ी गेमिंग परफॉर्मेंस चाहिए, उनके लिए ये डिवाइस हमारा नहीं है।
और एक चीज वैसे और क्लियर कर दूं, चिपसेट की इंपॉर्टेंस जो है वो हमारी सिर्फ गेमिंग के लिए काम नहीं आती। एक्चुअल में चिपसेट अगर आपका अच्छा हो तो आपकी डिवाइस की ओवरऑल परफॉर्मेंस अच्छी हो जाती है। मतलब कैमरा की परफॉर्मेंस की मैं बात करूं, इमेज प्रोसेसिंग की या वीडियो प्रोसेसिंग की मैं बात करूं, तो हर चीज एक्चुअल में इफेक्टेड है कि आपका चिपसेट कैसा है। अगर आपका चिपसेट अच्छा नहीं है, स्लो है, तो अंडर अंडर पावर्ड है, तो आपको ये जो बाकी के काम है गेमिंग के अलावा वो भी इफेक्ट हो जाते हैं, उनके अंदर भी आपको अच्छी प्रोसेसिंग देखने को नहीं मिलती है। इसीलिए मुझे लगता है कि जस्टिफाइड नहीं है कि चालीस हजार रुपए के बजट में आपको इतना छोटा चिपसेट नहीं मिलना चाहिए था। और वैसे एक चीज और मैं आपको बताऊं, मुझे एक चीज और अच्छी नहीं लगी डिवाइस की, यहाँ पे आपको ब्लोटवेयर भी बहुत सारा मिलता है। मतलब फालतू के बहुत सारे ऐप्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं जो कि एक्सपीरियंस को खराब कर देते हैं। अब यार बीस हजार पंद्रह हजार के बजट में अगर इतना ब्लोटवेयर मिल रहा हो ना तो बंदा सोच सकता है, लेकिन इतने पैसे देने के बाद अगर इतना सारा ब्लोटवेयर मिले तो बहुत ही खराब हो जाता है एक्सपीरियंस। अब इसके साथ बात करते हैं डिवाइस की हम बैटरी बैकअप के बारे में। बैटरी बैकअप देखा जाए तो मेरे लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, क्योंकि एक्चुअल में डिवाइस आज की डेट में बहुत लोग बहुत टाइम यूज करते हैं। मतलब ऑलमोस्ट पूरा दिन लोगों के हाथ में अपना फोन होता ही होता है, जिसमें कोई ना कोई शॉर्ट्स देख रहे हो, वीडियोस देख रहे हो, कुछ ना कुछ तो चलता ही रहता है। उस हिसाब से देखा जाए तो बैटरी इंपॉर्टेंट पार्ट है। अब यहाँ पे इस डिवाइस के अंदर पहले आपको छोटी बैटरी मिलती है। मतलब मैंने अनबॉक्सिंग वीडियो के अंदर भी आपको बताया ही था कि छोटी बैटरी है तो बैटरी बैकअप तो एक बड़ा सवाल बन ही जाता है। अब यहाँ पे 4600 mAh की आपको बैटरी मिल जाती है और जितने भी दिन मैंने इस डिवाइस को यूज किया है एक दिन मेरा ये डिवाइस नहीं निकाल पाया। मतलब वही सात साढ़े सात बजे तक ये डिवाइस के अंदर बैटरी मेरी खत्म हो जाती थी। अब मैं आपको एग्जैक्टली बताती हूँ कि मेरी यूजेज में कितना बैटरी यहाँ पे कंज्यूम हुई थी। एक घंटा जब मैंने इस डिवाइस के अंदर Youtube पे वीडियोस देखी तो मेरी यहाँ पे 12% बैटरी लगी, जो कि, कि ज्यादा है। उसके बाद अगर एक घंटा मैं मूवी टाइम की बात करूं जो मैंने नेटफ्लिक्स पे देखी तो यहाँ पे 13 से 14% बैटरी लगी, ये भी ज्यादा है बाकी डिवाइसेस के कंपैरिजन में। और उसके साथ अगर मैं बात करूं गेमिंग की, एक घंटा अगर आप इस डिवाइस के अंदर गेमिंग करते हैं तो उसमें आपकी 17% बैटरी यहाँ लग जाती है। अब वैसे देखा जाए तो हमारे यहाँ पे गेमिंग के हिसाब से तो डिवाइस ऑप्टिमाइज्ड है, गेमिंग में बहुत ज्यादा बैटरी नहीं लग रही, लेकिन कैजुअली जैसे आप जो मूवीज वीडियोस देखते हैं, कंटेंट देखने में आपकी बैटरी यहाँ पे ज्यादा लगती है। तो बैटरी बैकअप मुझे डिवाइस का यहाँ पे कम देखने को मिला। हालांकि चार्जिंग डिवाइस की हमारी काफी फास्ट है, मतलब यहाँ पे देखा जाए आपको डिवाइस के साथ बॉक्स के अंदर 80 वॉट का फास्ट चार्जर आपको यहाँ पे मिल जाता है। और चार्जिंग टाइम की मैं बात करूं तो 0 टू 100% फुल चार्ज करने में डिवाइस को सिर्फ 38 मिनट्स लगते हैं, कोई हीटिंग नहीं है उसके अंदर भी, मतलब फास्टली डिवाइस आपका यहाँ पे चार्ज हो जाता है। इसके साथ बात कर लेते हैं डिवाइस के एक काफी इंप्रेसिव पॉइंट के बारे में, जो कि, कि है हमारे इस डिवाइस का डिस्प्ले। डिस्प्ले मुझे बहुत इंप्रेसिव लगा क्योंकि मेरा फेवरेट डुअल कर्व डिजाइन के अंदर आपको यहाँ मिल जाता है। बहुत ही बढ़िया लगता है यार डुअल कर्व डिजाइन के अंदर ना डिवाइस के अंदर एक प्रीमियमनेस निकल के आती है।
मतलब पहले ही आप बैक साइड देख सकते हैं, मैट फिनिश के अंदर इसकी बैक है हमारी, जिसमें मेरे पास ग्रे कलर है। अच्छा सोबर लुकिंग डिवाइस लग रहा है हमारा और बैक और फ्रंट को काफी अच्छे तरीके से यहाँ पे ब्लेंड किया गया है। हालांकि प्लास्टिक की फ्रेमिंग यूज करी गई है डिवाइस के अंदर, जिससे कि इतना सॉलिड फील नहीं होता, लेकिन आप इस डिवाइस को एक हाथ से इजीली होल्ड करके यूज कर सकते हो। और डिजाइन में एक और चीज है कि कैमरा मॉड्यूल का डिजाइन भी एकदम रिफ्रेश लुक है कैप्सूल फॉर्म में, जो कि, कि देखने में अट्रैक्टिव लग रहा है। तो यहाँ पे हमारा जो फ्रंट साइड में डिस्प्ले आ रहा है 6.7 इंच का ओलेड पैनल में डुअल कर्व डिजाइन के अंदर, ये देखने में बहुत ही प्यारा लग रहा है। और वैसे यहाँ पे देखा जाए तो ब्राइटनेस के अंदर भी मुझे कोई दिक्कत नहीं आई। मतलब जैसे कि मैंने इस डिवाइस को सनलाइट में यूज किया तो कोई दिक्कत नहीं आई मुझे, अच्छे से आपको यहाँ पे ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है, कलर्स देखने को मिल जाते हैं। मतलब मूवीज वीडियोस पे अगर आप इसके अंदर देखते हैं तो डिस्प्ले वाइज आपको बढ़िया लगेंगी। वैसे मैंने डिवाइस के अंदर ब्राइटनेस टेस्ट भी किया था, जिसके अंदर मैंने देखा कि हमारी 674 तक रीडिंग आई है, तो आपको यहाँ पे ब्राइटनेस में कोई इशू नहीं है, तेज सनलाइट में भी कोई इशू नहीं है। और वैसे आप 4K और HDR content भी डिवाइस के अंदर यहाँ पे स्ट्रीम कर सकते हैं। साथ ही डिवाइस के अंदर आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, तो बहुत फास्ट स्क्रॉलिंग करने में स्नैपी लग रहा है और कार रेसिंग वाली गेम के अंदर भी स्मूथ हमें ग्राफिक्स देखने को मिल जाते हैं। लेकिन इसके साथ एक्चुअल में कंटेंट देखने में ना आपको उतना मजा नहीं आएगा, क्योंकि इस डिवाइस के अंदर आपको सिंगल स्पीकर मिलता है। अब ये भी चीज यार मुझे सही नहीं लगी। 40,000 का बजट है डिवाइस का, उस हिसाब से यहाँ पे डुअल स्पीकर्स मिलने ही चाहिए थे। मतलब अगर मैं 15 से 20 हजार रुपए के बजट की भी बात करूँ ना, तो उसमें भी मिलते हैं हमें डुअल स्टीरियो स्पीकर्स। यहाँ पे तो यार चालीस हजार का बजट है, बहुत ही मतलब मुझे लगता है कि गलत चीज करी गई कि आपको यहाँ पे सिंगल स्पीकर मिलता है। अब ये सिंगल स्पीकर हमारा काफी लाउड है, मैंने जो टेस्ट रन किया उसमें मैंने देखा हमारी रीडिंग 124 तक आई है, लेकिन सिंगल होने की वजह से ना एक्सपीरियंस अच्छा नहीं आता। अब क्या है कि अगर आपका हल्का सा हाथ लग जाए, आप मूवी देख रहे हो, हल्का सा हाथ लग जाए पूरी आवाज कट हो जाएगी। आप गेम खेल रहे हो, आपका यहाँ पे हाथ लग जाए, आपको पता नहीं चलेगा गोली कहीं से आ रही है या नहीं आ रही, कोई आ रहा है चल के नहीं आ रहा, क्योंकि पूरी आवाज चली जाएगी। तो मुझे ये चीज अच्छी नहीं लगती, इतने ज्यादा बजट का डिवाइस है ये हमारा, डुअल स्पीकर्स मिलने चाहिए थे। वैसे डिवाइस के अंदर यहाँ पे 3.5 हेडफोन जैक भी नहीं है, ना ही बॉक्स के अंदर कोई कनेक्टर है। और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी डिवाइस की हमारी अच्छी तगड़ी वाली यहाँ पे आपको सुनने को मिल जाती है। मतलब दूसरे रूम तक भी जाएंगे ना तो भी आपकी आवाज यहाँ पे क्रैक नहीं करती, कनेक्टिविटी हमारे ब्लूटूथ की स्ट्रॉन्ग है। साथ ही नेटवर्क्स की बात करूँ तो आपको डिवाइस के अंदर 5G सपोर्ट यहाँ पे मिल जाता है मल्टीपल बैंड्स में। साथ ही कैरियर एग्रीगेशन का सपोर्ट भी आपको डिवाइस के अंदर देखने को मिलता है। और अगर हम बात करें बेसमेंट में सिग्नल आते हैं या नहीं आते, बहुत सारे लोग होते हैं जिनका ना ऑफिस क्या है बेसमेंट में होता है, तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। तो यहाँ पे मैं हर फोन को टेस्ट करती हूँ, जियो सिम यूज करती हूँ मैं टेस्ट करने के लिए, और साथ ही एनसीआर रीजन में रहती हूँ। तो यहाँ पे मैंने इस डिवाइस के अंदर भी जब टेस्ट रन किया तो मैंने देखा कि हमें यहाँ पे ऑलमोस्ट फुल सिग्नल्स देखने को मिल जाते हैं। मतलब कॉल कनेक्टिविटी की मैं बात करूं, कॉल कनेक्शन की मैं बात करूं, तो आपको यहाँ पे स्ट्रॉन्ग वाला देखने को मिलता है, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी अगर आपका ऑफिस बेसमेंट में हो।
इसके साथ अगर मैं बात करूं ईयरपीस की साउंड की, तो उसके अंदर भी मैंने देखा कि यहाँ पे आपको ना काफी ठीक वाली साउंड सुनने को मिल जाती है। बहुत ज्यादा लाउड नहीं है, लेकिन जैसे मैं मार्केट में अपने डिवाइस को यूज कर रही थी तो मैं आराम से फोन पे बात कर पा रही थी। जो मैंने टेस्ट रन किया उसके अंदर मैंने देखा कि 91 तक हमारी यहाँ पे रीडिंग आ रही है, तो ठीक है, अबव एवरेज है, ठीक परफॉर्म कर रहा है। इसके साथ हालांकि एक दिक्कत जरूर है डिवाइस के अंदर कि यहाँ पे आपको जो फेस अनलॉक मिलता है वो हमारा ठीक से वर्क नहीं करता। मतलब यहाँ पे आप देख सकते हो डिवाइस लॉक है और मैंने इसकी तरफ नहीं देखा, इसने अनलॉक कर दिया। दोबारा ट्राई करते हैं यार, ये देख सकते हो आप लॉक है और मैंने नहीं देखा, इसने अनलॉक कर दिया। मतलब साइड फेस से कहीं से भी अनलॉक कर देता है, तो फेस अनलॉक इसका बिल्कुल भी हमारा सिक्योर्ड नहीं है। लेकिन इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको मिलता है और वो हमारा काफी फास्टली और एक्यूरेटली वर्क कर रहा है, उसमें मुझे कोई दिक्कत देखने को नहीं मिली। इसके साथ अगर आगे अगर हम बात करें डिवाइस के कैमरास के बारे में, तो यहाँ पे डिवाइस के अंदर ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिल जाता है, जिसमें 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है I M X eight ninety sensor के साथ, साथ ही 32 मेगापिक्सल का आपको टेलीफोटो कैमरा मिलता है हमारा I M X seven zero nine sensor के साथ, और 8 का अल्ट्रा वाइड, 32 का हमारा सेल्फी कैमरा है I M X seven zero nine sensor के साथ। तो सबसे पहले नाइट कैमरे की पिक्स पर नजर डालते हैं, क्योंकि उससे हमें क्लियर हो जाता है कि एक्चुअल में कैमरा हमारा कैसा परफॉर्म कर रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले बैक कैमरा के जो नाइट सैंपल्स हैं वो आपको काफी अच्छे वाले देखने को मिल जाते हैं। मतलब उनके अंदर आप देख सकते हैं कि नॉइज की भी कमी देखने को मिल रही है, डिटेलिंग भी आपको सही मिल रही है, मतलब काफी अच्छी नाइट पिक्स यहाँ पे हमारे डिवाइस ने कैप्चर करी हैं। अगर मैं बात करूं सेल्फी पिक्स के बारे में, तो उसमें क्या है कि डार्क एनवायरनमेंट में तो कैप्चर नहीं कर पाता ठीक से, लेकिन जहां पे स्ट्रीट लाइट हो वहां पे आप देख सकते हैं कि वहां पे काफी सही पिक्स हमारी कैप्चर हुई हैं। वहां पे हमारे सब्जेक्ट के ऊपर लाइट भी है और बैकग्राउंड में नॉइज भी कम है। अब बात करते हैं नेक्स्ट डे टाइम पिक्स के बारे में, क्योंकि डे में जो सनलाइट होती है उसके अंदर कई सारे डिवाइसेस के अंदर एचडीआर में प्रॉब्लम देखने को आती है। तो यहाँ पे मैंने चेक किया, आप देख सकते हैं कि आपको एचडीआर यहाँ पे ठीक देखने को मिल जाता है बैक कैमरा के अंदर। मतलब जो हमारा I M X eight ninety का सेंसर है वो यहाँ पे ठीक वर्क कर रहा है। आपको इमेजेस अच्छी मिलती है, सेचुरेशन ज्यादा देखने को मिलता है। ओप्पो का डिवाइस है तो कलर साइंस ओप्पो वाली है, लाइवली से पिक हमारी नजर आ रही है, जिसके अंदर अल्ट्रा वाइड के अंदर भी थोड़ी सी सॉफ्ट लग रही है इमेजेस, लेकिन वैसे कोई कलर शिफ्ट देखने को नहीं मिल रहा है। और जो हमारा 32 मेगापिक्सल का टेलीफोटो वाला कैमरा है उसके अंदर भी बुके मोड के अंदर बहुत ही क्रिस्प हमारे शॉट आए हैं। एच डिटेक्शन आपको यहाँ पे काफी अच्छा देखने वाला मिल जाता है। इसके साथ अगर मैं बात करूं सेल्फी के डे टाइम पिक्स के बारे में, तो वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको कलर्स यहाँ अच्छे देखने को मिल जाते हैं, क्रिस्प हमारी फोटोग्राफ्स आई हैं, एज डिटेक्शन अच्छा देखने को मिल जाता है। यहाँ पे एचडीआर इफेक्ट जो हमारी सनलाइट में आ रहा है वो भी अच्छा वाला मेंटेन कर पा रहा है। तो डे टाइम पिक्स जो है हमारी फ्रंट एंड बैक दोनों की अच्छी हैं। अब बात करते हैं इंडोर में, मतलब आर्टिफिशियल लाइट में कैसा परफॉर्म कर रहा है हमारा कैमरा। तो यहाँ पे सबसे पहले बैक कैमरे में आप देख सकते हैं कि फूड फोटोग्राफी मैंने करी थी, जिसके अंदर आपको वाइब्रेंट कलर्स देखने को मिल रहे हैं, काफी लाइवली सी पिक हमारी आ रही है अच्छी डिटेलिंग के साथ। साथ ही सब्जेक्ट पिक्स भी अगर आप लेते हैं तो उस पर भी आप देख सकते हैं कि आपको कलर्स अच्छे देखने को मिल रहे हैं, आपको यहाँ पे एक्सपोजर को अच्छे से मेंटेन कर पा रहा है, एचडीआर हमारा काफी ठीक वर्क कर रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बुके मोड के अंदर एज डिटेक्शन भी हमारा अच्छा आ रहा है। इवन सेल्फी पिक्स के अंदर भी आपको डिटेलिंग अच्छी देखने को मिल रही है। यहाँ पे भी स्किन टोन को हमारे अच्छे से मेंटेन कर पा रहा है। मतलब ओवरऑल फ्रंट की बैक की आपको जो पिक्स है वो डिवाइस के अंदर काफी अच्छी देखने को मिल जाती है, चाहे हम नेचुरल लाइट की बात करें या आर्टिफिशियल लाइट की। इसके साथ अगर आगे मैं बात करूं डिवाइस की वीडियोग्राफी के बारे में, तो सबसे पहले बैक कैमरा की बात करते हैं। यहाँ पे क्या है कि आपको अगर 4K में एक स्टेबल वीडियो चाहिए तो वो आपको नहीं मिलता, क्योंकि डिवाइस के अंदर आपको OIS नहीं मिलता, एक्चुअल में EIS वाला इफेक्ट देखने को मिलता है। मतलब आप यहाँ पे देख सकते हैं 4K में मैंने यहाँ पे सेट किया हुआ है और जैसे ही मैं स्टेबलाइजेशन को ऑन करती हूँ तो ये क्या करता है कि आपके डिवाइस को शिफ्ट कर देता है 4K से फुल HD में। तो स्टेबल वीडियो आपको 4K में नहीं मिलेगा, फुल HD में मिलेगा। अब जो 4K sample मैंने लिया उसमें आप देख सकते हैं कि काफी शेकी सा वीडियो हमारा आया है बिना स्टेबलाइजेशन का, लेकिन वैसे क्वालिटी वाइज ठीक आया है। तो व्लॉगिंग के लिए ये अच्छा नहीं है हमारा जो कैमरा है, लेकिन स्टिल वीडियो लेनी हो तो उसके अंदर आपको काफी अच्छी क्वालिटी देखने को मिल जाती है। सेम चीज सेल्फी कैमरा में है, सेल्फी में भी आपको अगर स्टिल वीडियो लेनी हो तो ठीक है, लेकिन मूव करते हुए आपका जो वीडियो है वो बहुत ही ज्यादा जर्की सा यहाँ पे हमारा आ रहा है। उसके अलावा सेल्फी कैमरा में आपको 4K recording करने की ऑप्शन नहीं मिलती, आप सिर्फ फुल HD में ही वीडियो ले सकते हैं और ये हमारा फुल HD वीडियो सैंपल है। सो गाइस, ये था हमारा डिवाइस, हमारा ओप्पो का Reno 10 Pro, जो कि, कि एक्चुअल में देखा जाए ना तो मुझे ये डिवाइस वर्थ नहीं लगा। मतलब 40,000 रुपीज का बजट है, लेकिन डिवाइस के अंदर आपको छोटा चिपसेट यहाँ पे मिलता है, अंडर पावर्ड है। उसके बाद बैटरी बैकअप डिवाइस के अंदर आपको यहाँ पे कम देखने को मिलता है, एक दिन का भी पूरा नहीं मिल रहा। ब्लोटवेयर डिवाइस के अंदर आपको यहाँ पे काफी ज्यादा वाला देखने को मिल जाता है, जो एक्सपीरियंस खराब करता है। चौथा, इस डिवाइस के अंदर आपको स्पीकर सिंगल मिलता है, तो आपका एक्सपीरियंस कंटेंट देखने में यहाँ पे खराब हो जाता है। और पांचवा, आपको डिवाइस के अंदर यहाँ पे OIS नहीं मिलता है। तो ये डिवाइस मुझे इसीलिए बिल्कुल भी वर्थ नहीं लगा। मेरे हिसाब से इसकी जगह अगर आपको एक अच्छा फोन लेना है तो आप ओप्पो के ही सब ब्रांड जो वन प्लस है उसके लिए जा सकते हैं, वन प्लस इलेवन are के लिए, जो कि, कि आपको सेम प्राइस में मिल जाता है। और देखा जाए तो हर एक चीज के अंदर वो डिवाइस हमारा इस फोन से बेटर है। उसका भी मैंने डिटेल रिव्यू किया हुआ है, वो आपको मिल जाएगा मेरे चैनल पे, आप देख सकते हैं। और उसके साथ एक और चीज इंपॉर्टेंट ये है कि कई लोग कहते हैं ना कि वो ऑफलाइन ऑनलाइन वाली जो बात करते हैं उसका भी कोई फायदा नहीं, क्योंकि अभी देखा जाए तो हमारा जो वन प्लस है वो आपको दोनों ही जगह पे अवेलेबल है, ऑफलाइन भी ऑनलाइन भी, तो उसका कोई चक्कर नहीं है। तो मेरे हिसाब से वो डिवाइस हमारा ज्यादा बेटर है, ज्यादा वर्थ है, ये डिवाइस हमारा वर्थ नहीं है। सो आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें।